नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। मेरा नाम है मीशू। इस चैनल पर आपको सुनने को मिलेंगे प्रसिद्ध उपन्यास, साहित्य और kahaniya. ये kahaniya मैं छोटे छोटे भागों में आपको सुनाऊंगी। तो आज हम बात करेंगे hindi और उर्दू के सबसे लोकप्रिय उपन्यासकार, कहानीकार एवं विचारक munshi premchand की। munshi premchand किसी परिचय के मोहताज नहीं। आप सब ने उनके उपन्यास, साहित्य एवं kahaniya पढ़ी या सुनी होंगी। फिर भी मैं आपको उनका छोटा सा जीवन परिचय दे देती हूँ। munshi premchand का जन्म 31 जुलाई 1880 को वाराणसी से चार मील दूर लमी गांव में हुआ। उनका असली नाम धनपत राय श्रीवास्तव था। उनकी मृत्यु 8 अक्टूबर 1930 को वाराणसी में हुई। वैसे तो munshi premchand ने अनेक रचनाएं लिखी, पर मैं उनके कुछ रचनाओं के नाम बताऊंगी। उनकी प्रसिद्ध hindi रचनाएं हैं जिनमें उपन्यास हैं सेवा सदन, प्रेमाश्रम, निर्मला, रंगभूमि, गबन, गोदान, कहानी संग्रह हैं नमक का दरोगा, प्रेम पच्चीसी, सोजे वतन, प्रेम तीर्थ, पांच फूल, सप्त सुमन और Mansrover. उन्होंने बाल साहित्य भी लिखे, कुत्ते की कहानी, जंगल की kahaniya आदि। इन रचनाओं में से मैंने आज Mansrover को लिया है। Mansrover premchand द्वारा लिखी कहानियों का संग्रह है और इन्हीं कहानियों के संग्रह में से पहली कहानी है अलग्योझा। अलग्योझा का अर्थ है संयुक्त परिवार का विभाजन हो जाना, बंटवारा हो जाना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी अलग्योझा भाग एक। भोला महतो ने पहली स्त्री के मर जाने के बाद दूसरी सगाई की तो उसके लड़के रघु के लिए बुरे दिन आ गए। रघु की उम्र उस समय केवल दस वर्ष की थी। चैन से गांव में गुल्ली डंडा खेलता फिरता था। माँ के आते ही चक्की में जुतना पड़ा। पन्ना रूपवती स्त्री थी। रूप और गर्भ में चोली दामन का नाता है। वह अपने हाथों से कोई काम ना करती। गोबर रघु साफ करता, बैलों को सानी रघु देवता, रघु ही जूठे बर्तन मांजता। भोला की आंखें कुछ ऐसी फिरी कि उसे रघु में सब बुराइयां ही बुराइयां नजर आती। पन्ना की बातों को वह प्राचीन मर्यादा अनुसार आंखें बंद करके मान लेता। रघु की शिकायतों की जरा परवाह ना करता। नतीजा यह हुआ कि रघु ने शिकायतें करना ही छोड़ दिया। किसके सामने रोए? बाप ही नहीं, सारा गांव उसका दुश्मन था। बड़ा जिद्दी लड़का है, पन्ना को तो कुछ समझता ही नहीं। बेचारी उसका दुलार करती है, खिलाती है, पिलाती है, यह उसी का फल है। दूसरी औरत होती तो निबाह ना होता। वह तो कहाँ पन्ना इतनी सीधी सादी है कि निबाह होता जाता है। सबल की शिकायतें सब सुनते हैं, निर्बल की फरियाद भी कोई सुनता है। रघु का हृदय माँ की ओर से दिन दिन फटता जाता। यहाँ तक कि आठ साठ गुजर गए और एक दिन भोला के नाम भी मृत्यु का संदेश आ पहुंचा। पन्ना के चार बच्चे थे, तीन बेटे और एक बेटी। इतना बड़ा खर्च और कमाने वाला कोई नहीं।
रघु अब क्यों पूछने लगा? यह मानी हुई बात थी, अपनी स्त्री लाएगा और अलग रहेगा। स्त्री आकर और भी आग लगाएगी। पन्ना को चारों ओर अंधेरा ही दिखाई देता, पर कुछ भी हो वह रघु की आश्रय बनकर घर में रहेगी। जिस घर में उसने राज किया उसमें अब लोंडी न बनेगी। जिस लोंडे को अपना गुलाम समझा उसका मुंह ना ताकेगी। वह सुंदर थी, अवस्था भी कुछ ज़्यादा नहीं थी, जवानी अपनी पूरी बहार पर थी। क्या वह कोई दूसरा घर नहीं कर सकती? यही होगा ना, लोग हंसेंगे। भला से उसकी बरियादरी में क्या ऐसा होता नहीं? ब्राह्मण ठाकुर थोड़े ही थी कि नाक कट जाएगी। यह तो उन्हीं ऊंची जातों में होता है कि घर में चाहे कुछ भी करो, बाहर पर्दा ढका रहे। वह तो संसार को दिखाकर दूसरा घर कर सकती है, फिर वह रघु की दबैल बनकर क्यों रहे? भोला को मरे एक महीना गुजर चुका था। संध्या हो गई थी। पन्ना इसी चिंता में पड़ी हुई थी कि सहसा उसे ख्याल आया, लड़के घर पर नहीं है। यह बैलों के लौटने की बेला है, कहीं कोई लड़का उनके नीचे ना आ जाए। अब द्वार पर कौन है जो उनकी देखभाल करेगा? रघु को मेरे लड़के फूटी आंख नहीं भाते, कभी हंसकर नहीं बोलता। घर से बाहर निकली तो देखा रघु सामने झोपड़े में बैठा ऊख की गंडेरिया बना रहा है। लड़के उसे घेरे खड़े हैं और छोटी लड़की उसकी गर्दन में हाथ डाले उसकी पीठ पर सवार होने की चेष्टा कर रही है। पन्ना को अपनी आंखों पर विश्वास न आया। आज तो यह नई बात है, शायद दुनिया को दिखाता है कि मैं अपने भाइयों को कितना चाहता हूँ और मन में छुरी रखी हुई है। घात मिले तो जान ही ले ले, काला सांप है काला सांप। कठोर स्वर में बोली, तुम सबके सब यहाँ क्या करते हो? घर में आओ, सांझ की बेला है, बैल आते होंगे। रघु ने विनती भरे नेत्रों से देखकर कहा, मैं तो हूं ना काकी, डर किस बात का? बड़ा लड़का केदार बोला, काकी रघु दादा ने हमारे लिए दो गाड़ियां बना दी हैं, यह देख, एक पर हम और खुन्नू बैठेंगे, दूसरी पर लक्ष्मण और छुनिया, दादा दोनों गाड़ियां खींचेंगे। यह कहकर वह एक कोने से दो छोटी छोटी गाड़ियां निकाल लाया। चार चार पहिए लगे थे, बैठने के लिए तख्ते और रोकने के लिए दोनों तरफ बाजू थे। पन्ना ने आश्चर्य से पूछा, ये गाड़ियां किसने बनाई हैं? केदार ने चिढ़कर कहा, रघु दादा ने बनाई है और किसने? भगत के घर से बसुला और रुखानी मांग लाए और झटपट बना दी। खूब दौड़ती है काकी, बैठ खुन्नू मैं खींचूं। खुन्नू गाड़ी में बैठ गया, केदार खींचने लगा। चर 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 शोर हुआ, मानो गाड़ी भी इस खेल में लड़कों का साथ शरीक है। लक्ष्मण ने दूसरी गाड़ी में बैठकर कहा, दादा खींचो। रघु ने झुनिया को भी गाड़ी में बिठा दिया और गाड़ी खींचता हुआ दौड़ा। तीनों लड़के तालियां बजाने लगे। पन्ना चकित नेत्रों से यह दृश्य देख रही थी और सोच रही थी कि यह वही रघु है या कोई और।
थोड़ी देर बाद दोनों गाड़ियां लौटी। लड़के घर में जाकर इस यान यात्रा के अनुभव बयान करने लगे। कितने खुश थे सब, मानो हवाई जहाज पर बैठ आए हों। खुन्नू ने कहा, काकी सब पेड़ दौड़ रहे थे। लक्ष्मण ने कहा, और बच्चियां कैसी भागी? सब की सब दौड़ी। केदार बोला, काकी रघु दादा दोनों गाड़ियां एक साथ खींच लेते हैं। छुनिया सबसे छोटी थी, उसकी व्यंजना शक्ति उछल कूद और नेत्रों तक सीमित थी। तालियां बजा बजा कर नाच रही थी। खुन्नू, अब हमारे घर गाय भी आ जाएगी। काकी, रघु दादा ने किरदार से गिरधारी से कहा है कि हम एक गाय ला दो। गिरधारी बोला, कल लाऊंगा। केदार बोला, तीन सेर दूध देती है काकी, खूब दूध पिएंगे। इतने में रघु भी अंदर आ गया। पन्ना ने अवहेलना की दृष्टि से देखकर कहा, क्यों रघु, तुमने गिरधारी से कोई गाय मांगी है? रघु ने क्षमा प्रार्थना के भाव से कहा, हाँ मांगी तो है, कल लाएगा। पन्ना ने कहा, रुपए किसके घर से आएंगे, यह भी सोचा है? रघु बोला, सब सोच लिया है काकी, मेरी यह मोहर है ना, इसके पच्चीस रुपये मिल रहे हैं, पाँच रुपये बिछिया के दे दूंगा, बस गाय अपनी हो जाएगी। पन्ना सन्नाटे में आ गई। अब उसका अविश्वासी मन भी रघु के प्रेम और सज्जनता को अस्वीकार न कर सका। बोली, मोहर क्यों बेच देते हो, गाय की अभी कोई जल्दी है, हाथ में पैसे हो जाए तो ले लेना, सुना सुना गला अच्छा ना लगेगा, इतने दिनों गाय नहीं रही तो क्या लड़के नहीं जिए। रघु दार्शनिक भाव से बोला, बच्चों के खाने पीने की यही दिन है काकी, इस उम्र में ना खाया तो फिर क्या खाएंगे। मोहर पहनकर मुझे अच्छा भी नहीं मालूम होता, लोग समझेंगे बाप तो गया, मुझे मोहर पहनने की सूझी है। बोला, मैं तो गाय की चिंता में ही चल बसे, ना रुपए आए ना गाय मिली, मजबूर थे। रघु ने यह समस्या कितनी सुगमता से हल कर दी। आज जीवन में पहली बार पन्ना को रघु पर विश्वास आया। बोली, जब गहना ही बेचना है तो अपनी मोहर क्यों बेचेगा, मेरी हंसुली ले ले। रघु ने कहा, नहीं काकी, वह तुम्हारे गले में बहुत अच्छी लगती है, मर्दों को क्या मोहर पहने या ना पहने। पन्ना बोली, चल मैं बूढ़ी हुई, अब हंसुली पहनकर क्या करना, तू अभी लड़का है, तेरा गला अच्छा न लगेगा। रघु मुस्कुराकर बोला, तुम अभी से कैसे बूढ़ी हो गई, गांव में है कौन तुम्हारे बराबर। रघु की सरल आलोचना ने पन्ना को लज्जित कर दिया। उसके रूखे मुरझाए मुख पर प्रसन्नता की लाली दौड़ आई। तो दोस्तों, इस कहानी का पहला भाग यहीं ख़त्म होता है। आशा है आपको कहानी पसंद आई होगी। अगर आपको कहानी पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए। कहानी का अगला भाग सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।